चिकंजे में आया पाँचवा आदमखोर भेडिया वन्विभाग की टीम ने हरबक्स पुर्वा से पकड़ा भेडिया अब आएगी सरगना लंगणे की बारी वन्विभाग का दावाद जल्द पकड़ा जाएगा छटा भेडिया खोकार आदमखोर भेडियों को पकड़ने के लिए लगातार सर्च ओपरेशन चला रही है वन्विभाग बहराईच की टीम को आखिर कार मंगलवार सुभा को सफलता हाथ लग गई घागरा नदी कछार से सटे गाउं हर्बक्स पुरवा में वन्विभाग की टीम ने ग्रामिडों के साथ सर्च ओपरेशन किया तभी अचानक उनकी नज़र भेडिये के उपर पड़ी जिसके बाद वन्विभाग की टीम ने ग्रामिडों की मदस सी आदमखोर का पीछा किय जिस दिशा में भेडिया भागा उसी दिशा में वनविभाग के लगे जाल में वो फस गया और फिर उसके बाद टीम ने उसको काबू में करने की कोशिश की। लेकिन आदमखोर भेडिये की छटपटाहाट और उसकी फूरती के आगे बनविभाग के करमचारी हाव गए मौके पर मौझूद ग्रामेडों ने टीम के साथ भेडियों को बामुश्किल काबू किया आप exclusive तस्वीरों में देख सकते हैं कि कैसे आदमखोर भेडिये को काबू किया गया और फिर उसको लोहे के जाल में डाल दिया फिलाल वनविभाग की टीम ने पांचवे भेडिये को पकड़ लिया है वहीं पांचवे भेडिये के शिगंजे में आने के बाद अब वनविभाग की टीम का फोकस छटे भेडिये पर है बताया जा रहा है कि आदमखोरों के सरगना लंगणे भेडिये को पकड़ने के लिए वनविभाग की टीम ने अपना जाल बिचाया हुआ जिसको लेकर वनविभाग की अधिकारियों का कहना है कि जब उसका बुरा वक्त और हमारा अच्छा वक्त आएगा तो वो भी पकड़ा जाएगा बतादे कि आदमखोर भेडिये के आतन से घागरा नदी कछार से सटे करीप पचास गाउं की एक लाक की आबादी प्रभावित थी जिसने अब थोड़ी बहुत राहत की सांस जरूरी है